ये है Xiaomi 14 और इस फ़ोन को लगभग मैं एक हफ्ते से यूज कर रहा हूँ। एंड इस फ़ोन के बारे में मैं एक ही चीज़ बोलूँगा कि आपको एक फ्लैगशिप फ़ोन में जो भी चीज़ चाहिए वो आपको सब कुछ इसके अंदर मिल जाता है, जिसके बारे में हम आगे एकदम डिटेल में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखो। तो इस फोन का डब्बा कुछ ऐसा है, काफ़ी चौड़ा डब्बा है। आज के टाइम पे जो फ्लैगशिप फोन्स होते हैं उसका डब्बा बस इतना चौड़ा होता है, बट इसका इतना बड़ा है। दैट मीन आपको इस डब्बे में चार्जर मिलेगा। डब्बे में मिलेगा आपको ये फोन जिसे हम एक हफ्ते से यूज कर रहे हैं। इसके साथ ही आपको मिलेगा ये एक केस, की क्वालिटी सच में काफी अच्छी है और इसे लगाने के बाद फोन कुछ ऐसा दिखता है। इसके साथ ही आपको मिल जाएगा 120 वॉट का चार्जर और एक normal USB to type C cable. ये फोन टोटली तीन कलर्स में लॉन्च हुआ है, ब्लैक, व्हाइट एंड ये ग्रीन। मेरा फेवरेट तो यही ग्रीन कलर है। इस फोन का वेट अराउंड 199 ग्राम्स है। इस फोन का इन हैंड फील काफी अच्छा है। फोन हाथों में काफी कॉम्पैक्ट सा फील होता है। फोन को अगर ग्रिप भी करना हो तो पूरा अच्छे से ग्रिप होता है, जिससे यूज करने का एक्सपीरियंस एकदम यहाँ जाता है। इसमें आईआर ब्लास्टर मिल जाता है। अब Xiaomi वालों का फायदा ये होता है कि उनके रिमोट की बैटरी अगर खत्म हो भी गई तो वो रिमोट को अपने फोन में डाल के फोन से सब कुछ कंट्रोल करते हैं। तो Xiaomi वालों के तो इस बारे में मजे ही मजे। इस फोन में आपको फोर माइक एरे मिलता है, जिससे 360 डिग्री का एकदम क्रिस्टल क्लियर साउंड आप रिकॉर्ड कर सकते हो और इसी के साथ डॉल्बी एटमॉस स्पीकर मिलेगा। थोड़ा सा साउंड टेस्ट करवाते हैं। इसका डिस्प्ले भी काफी बढ़िया है, 6.36 इंच का आपको 1.5 के एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगा with custom Xiaomi C8 panel. इसका डिस्प्ले 1 हर्ट्ज से 120 हर्ट्ज तक सीमलेसली अपने आप को एडजस्ट कर सकता है। 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट मिल जाता है। नॉर्मली अगर किसी भी फोन में 120 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट हो तो भाई गेमिंग के बहुत मजे आते हैं और इसमें तो 240 हर्ट्ज है तो समझ ही सकते हो। इसका कलर क्या में DCI P3 मिल जाएगा, जो कि नॉर्मल sRGB से बहुत ही ज्यादा कलर्स के मामले में वाइड होता है। आप बस इतना समझो कि डिस्प्ले काफी एक्यूरेटली कलर्स दिखाता है। ये आपकी आंखों को बहुत सारी चीजों से बताता है, जैसे हार्मफुल ब्लू लाइट रेज हो गया या फिर स्क्रीन फ्लिकरिंग होती है, उस सबसे ये आपकी आंखों को काफी हद तक प्रोटेक्ट करेगा। और इसी के साथ आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास विक्टस। तो इसका डिस्प्ले और डिजाइन का डिपार्टमेंट तो एकदम सॉलिड है। ये फोन वाईफाई 7 के साथ आता है। वैसे नॉर्मली अभी कोई वाईफाई 7 वाला राउटर यूज कर नहीं रहा होगा तो ये शायद ही आपके काम का आएगा, बट एक चीज है तो मेरे को लगा कि आपको पता होना चाहिए। इसके साथ ही ब्लूटूथ 5.4 मिल जाएगा और एनएफसी मिल जाएगा, जिससे आप कार्ड्स वगैरह से पेमेंट कर सकते हो। बस ऐसे टैप करो एंड आपके फोन के थ्रू पेमेंट हो जाएगा। अब आते हैं इस फोन की सबसे मेन हाईलाइटेड चीज पे, इसका कैमरा पार्टनर्ड विथ Leica. इसका मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, जिसमें लाइट फ्यूजन 900 इमेज सेंसर लगा है। ये एक्चुअली में एक कस्टम इमेज सेंसर है जिसे Xiaomi ने डेवलप किया है एंड ये सेंसर है को इंजीनियर्ड विथ Leica। Leica का 75 mm फ्लोटिंग कैमरा का टेलीफोटो लेंस मिल जाएगा, जो नॉर्मल आप फोटो कैप्चर करोगे तो 32 मेगापिक्सल का होगा, बट अगर आप पोर्ट्रेट फोटो लेते हो तो उसके टोटल पिक्सल्स अप्रॉक्स 50 मेगापिक्सल के होते हैं और 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाएगा। टेक्निकल टर्म थोड़ा सा ज्यादा हो गया ना, चलो थोड़ा सा फोटो सैंपल देखते हैं। इस फोन में आपको पोर्ट्रेट में चार लेंसेज मिल जाते हैं। पहला है 35 mm, दूसरा 50 mm, 75 mm और 90 mm। इस फोन में आपको दो फोटोग्राफिक स्टाइल्स मिलेंगे, पहला है लाइका वाइब्रेंट एंड दूसरा है लाइका ऑथेंटिक। लाइका वाइब्रेंट में आप जो भी फोटोज लोगे वो फोटोज ऐसे आते हैं कि आपने फोटो क्लिक करा और सीधा डायरेक्टली आप उसको पोस्ट कर सकते हो। और लाइका ऑथेंटिक में आपको बिल्कुल नेचुरल फोटोज मिलेंगे। और ऑथेंटिक मोड में भी मुझे एक बुरा ये लगी कि जहाँ पे धूप वगैरह बहुत ही ज़्यादा है तो थोड़ा सा एक्सपोजर बहुत ही ज़्यादा हो जाता है कभी कभी, तो ये चीज़ मेरे को लगा कि आपको पता होना चाहिए। हमने इसके लाइका वाइब्रेंट में काफ़ी सारे फोटोज क्लिक करे और मुझे उसमें एक डिमेरिट ये लगी कि आप कोई भी फोटो कैप्चर करते हो उसके कलर्स को ये बूस्ट कर देता है, मतलब खराब वे में बूस्ट नहीं करता, अच्छे वे में बूस्ट करता है। आपको फोटोज ऐसे मिलेंगे कि आप डायरेक्टली उसको बिना एडिट किए INSTAGRAM पे पोस्ट कर सकते हो। लाइका के काफी सारे फिल्टर्स भी मिल जाते हैं और लाइका का ये क्लासिक शटर साउंड भी। लाइका के ब्लैक एंड व्हाइट फिल्टर्स में भी हमने काफी सारे फोटोज लिए एंड क्या ही प्यारे प्यारे फोटोज आए हैं। एंड ये फोन लो लाइट में भी काफी नेक्स्ट लेवल परफॉर्म करता है। मैंने ये फोटो वहां पे कैप्चर करी है जहां पे लाइट बिल्कुल भी नहीं थी, फिर भी फोटो देखो कितनी शार्प आई है। अब आप बोलोगे अब ना भाई सब कुछ तो बता दिया, लेकिन परफॉर्मेंस कैसा है वो कौन बताएगा, तो वो भी मैं बताऊंगा, टेंशन ना लो। ये फोन आता है स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 प्रोसेसर के साथ, twelve G B plus two fifty six G B and twelve G B plus five twelve G B, L P D D R five X RAM है with U F S four point O storage और इसका type C port U S B type C 3.2 है जेन 1। इस फोन का हमने बेंचमार्क टेस्ट करा, टेम्परेचर अप्रॉक्स 50 डिग्री सेल्सियस चला गया था, बट फिर भी थ्रॉटलिंग वगैरह का कोई भी इशू नहीं आया। इसका एंड्रॉइड स्कोर देख के तो मैं बिल्कुल शॉक हो गया, 20 लाख का स्कोर आपको इसमें आराम से मिल जाता है। ये फोन 4610 एम एच की बैटरी के साथ आता है। आप अगर एक नॉर्मल यूजर हो, थोड़े बहुत रील्स देखते हो, गेम वगैरह खेलते हो, तो इस फोन की बैटरी एक दिन तक आराम से चल जाएगी। ये फोन 90 वॉट की चार्जिंग सपोर्ट करता है, सिर्फ 31 मिनट में ये 100% तक चार्ज हो जाता है। बट एक चीज मेरे को समझ नहीं आया कि ये सपोर्ट करता है 90 वॉट, लेकिन बॉक्स के साथ चार्जर आ रहा है 120 वॉट, तो ये सच में थोड़ी सी सोचने वाली बात। थोड़ा सा ओएस के बारे में भी बात करते हैं। ये फोन आता है हाइपर ओएस 1 के साथ, जो एंड्रॉइड 14 पे बेस्ड है एंड MIUI से थोड़ा तो क्लीन है, ऑब्वियसली थोड़ा बहुत क्लीन तो है, मतलब फील तो आता है कि MIUI है, बट क्लीन है। इस फोन के साथ आपको 4 साल का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा और 5 साल का सिक्योरिटी अपडेट मिल जाएगा। हाइपर ओएस में कुछ एआई फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे जो गैलरी में है, जैसे आपको ऑब्जेक्ट इरेज करना हो किसी भी फोटो से तो आप इसके गैलरी में वो कर सकते हो, किसी फोटो के बैकग्राउंड को ब्लर करना हो वो भी डायरेक्टली आप गैलरी से ही कर सकते हो, और आईओएस के तरह लॉक स्क्रीन पे डेप्थ वाले वॉलपेपर भी सेट कर सकते हो। अब थोड़ा सा कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं। इस फोन का साइज आप देखोगे आईफोन के तरीके से है। आईफोन का जैसे होता है कि आप हाथों में पकड़ो तो वो थोड़ा सा एक अच्छा सा फील देता है, वो सेम चीज़ मुझे इसमें भी फील हुआ। अगर कोई दूर से देखे तो उसको लगता है कि मैंने हाथ में आईफोन रख रखा है, अगर मैं ये कवर लगा लूँ तो काफ़ी लोगों को डाउट हुआ है कि भाई ये कौन सा आईफोन आ गया नया सा, तो थोड़ा सा फील तो है। इसके डिज़ाइन के मामले में मुझे एक बहुत बड़ी दिक्कत दिखी। मैं इस फ़ोन को साफ़ करते जा रहा हूँ, फिर भी देखोगे फिंगर के स्मजेस कितने ज़्यादा आ जाते हैं, मतलब थोड़ा सा फ़ोन आपने पकड़ा नहीं कि स्मजेस आ जाते हैं। तो इसके लिए सीधा उपाय यही है कि आपको इस कवर में डाल के ही अपने फ़ोन को यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो ये फ़ोन जिस प्राइसिंग के साथ आता है उस हिसाब से मेरे को ये टोटली वर्थ इट लगा है। मतलब इसके जो इसका इसका मेन इसका मेन चीज़ मेरे को कैमरा लगा है। आप किसी भी सिचुएशन में, कैसी भी सिचुएशन में हो, आपने क्लिक किया, फोटो एकदम बेस्ट आएगी, इसकी गारंटी है। आपको फोटो वगैरह ज़्यादा चांस है कि एडिट भी नहीं करना पड़ेगा, आपने फोटो क्लिक करा और सीधा आप पोस्ट कर सकते हो। तो चलो इस वाले वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा, इसके बारे में कुछ और जानना है तो कमेंट्स में बता सकते हो। एंड मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।